आगे रंग सिर्फ पैसों की वजह से अपने सच्चे प्यार को ठुकरा देती
और उसका दिल बेदर्दी से तोड़ देती है और बेचारा राग ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाता और वहाँ से चला जाता है।
आगे पिम रांग से पूछती है कि तुम तो राग से बेइंतहा मोहब्बत करती थी, फिर तुम उसके साथ इस तरह सलूक कैसे कर सकती हो। तो यहाँ पर रंग अपनी इमेज बचाने के लिए वो पिम को मैनिपुलेट करती है और उसके सामने चुपड़ी चुपड़ी बातें करने लगती है और कहती है, पहले मुझे भी लगा था कि मैं राग से प्यार करती हूँ, पर मैं उससे प्यार नहीं करती, बल्कि ये तो बस एक अट्रैक्शन था, मैं तो तेज से प्यार करती और उसी के साथ पूरी लाइफ बिताना चाहती हूँ और मैंने राग के साथ ये सब इसलिए किया ताकि राग अपनी लाइफ में आगे बढ़ सके मुझे भूल कर। और यहाँ पर रंग अपनी चुपड़ी चुपड़ी बातों में पिम को इस तरह फंसाती है कि पिम भी उसकी बातों पर यकीन कर लेती है। दूसरी तरफ राग अपने प्यार में धोखा खाकर पूरी तरह से देवदास मोड में चला जाता है। तो उसकी फैमिली को भी अपने इकलौते बेटे की टेंशन होती है क्योंकि राग बहुत ही डिप्रेशन में चला गया होता है। और दूसरी तरफ रंग
अपनी लाइफ की एक नई शुरुआत करती है और तेज के साथ नए नए सपने बुनती है, वो भी पैसों के दम पर।
आगे जब पिम को राग की ऐसी हालत का पता चलता है तो वो राग के पास जाती है और उसे समझाने की कोशिश करती है कि जो उसकी लाइफ से चला उसके पीछे शोक मनाने से अच्छा है कि वो अपनी लाइफ में आगे बढ़े और अपनी लाइफ पर फोकस करे। तो बेचारा राग बहुत ही डिप्रेशन में होता है क्योंकि रंग ने उसका दिल इस तरह तोड़ा होता है कि वो अपनी लाइफ में आगे बढ़ने का नाम ही नहीं लेता। तो पिम उसे बताती है कि वो अपनी लाइफ में बहुत ही खुश है
और उन दोनों की शादी भी हो गई है, अब चाहकर भी रंग तुम्हारी नहीं हो सकती और वो तो अपने पति के साथ यूएस भी शिफ्ट हो रही है, वहीं पर वो दोनों अपनी लाइफ की एक नई शुरुआत करेंगे।
तो राग जैसे ये सुनता है कि रंग तेज के साथ बहुत ही खुश है तो वो पिम से रिक्वेस्ट करता है कि वो आखिरी बार रंग से मिलना चाहता है ताकि वो ये देख सके कि वो अपने लाइफ पार्टनर के साथ खुश है और इस आखिरी मुलाकात के बाद वो अपनी लाइफ में आगे बढ़ जाएगा। तो पिम भी राग की बात मान लेती है और उसे चोरी छुपे एयरपोर्ट लेकर जाती है। तो राग जब रंग को तेज के साथ इतना खुश देखता है तो बेचारा पूरी तरह से सदमे में चला जाता है क्योंकि उसने कभी भी नहीं सोचा था कि जिस लड़की से उसने इतना प्यार किया वो लड़की उसे इस तरह धोखा देगी। आगे रंग यूएस जाने से पहले पिम को मैनिपुलेट करके जाती है और उसे ये बताती है कि जब वो राग के साथ थी तो उसे हमेशा लगता था कि राग उसे पसंद नहीं करता बल्कि किसी और को पसंद करता है और, और मैं जब भी उसके साथ होती थी तो वो हमेशा उसी की ही बातें करता था, जिस वजह से मुझे पता चल गया था कि वो मुझसे प्यार नहीं करता बल्कि किसी और लड़की से प्यार करता है।
तो पिम कहती ऐसा हो ही नहीं सकता, राग तुमसे बहुत प्यार कर। तो रांग कहती है तुम्हें राग के बारे में कुछ भी नहीं पता, मुझे पता है कि वो मुझे पसंद नहीं करता बल्कि किसी और को पसंद करता है। इधर राग भी उसकी सारी बातें सुन लेता है और ये सारी बातें सुनकर तो वो पूरी तरह से सॉफ्ट हो जाता है और वहाँ से चुपचाप चला जाता है।
आगे रांग जाने से पहले पिम के दिमाग में ये बात डाल देती है कि राग जिस लड़की को पसंद करता है वो लड़की कोई और नहीं बल्कि वो है।
उसे बस अपने प्यार का एहसास नहीं है लेकिन वो सिर्फ तुम्हें ही पसंद करता है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि मेरे जाने के बाद तुम राग के साथ अपनी लाइफ की एक नई शुरुआत करो।
और रांग ये सारा कारनामा करके वहाँ से चली जाती है और बेचारी पिम ये सारी बातें सुनकर पूरी तरह से शॉक्ड हो जाती है। आगे पिम राग के पास जाती है और उससे पूछती है तुम ठीक हो ना? तो राग कहता है अब तो मैं बिल्कुल ठीक हूँ क्योंकि उसने जो मेरे साथ किया है उससे मेरी आंखें खुल गई है, अब मैं अपनी लाइफ में आगे बढ़ सकता, अब से मैं कभी भी अपने पास्ट के बारे में नहीं सोचूंगा, बस अपनी लाइफ पर फोकस करूंगा। आगे राग रांग की सारी यादों को जला देता है और अपनी लाइफ में मूव ऑन करने लगता है और इन सब में पिम भी उसकी हेल्प करती है। आगे इन दोनों की नज़दीकियां धीरे धीरे बढ़ने लगती है और राग ज़्यादा से ज़्यादा रांग के साथ टाइम स्पेंड करता है, उसे स्कूल छोड़ता है, उसके साथ डिनर पर जाता है और राग को धीरे धीरे पिम पसंद आने लगती है और इन दोनों की नज़दीकियां भी बढ़ जाती है। आगे पिम का ग्रेजुएशन भी कंप्लीट हो जाता है और वो इसी तरह धीरे धीरे लाइफ में आगे बढ़ने लगती है और राग भी।
इधर पिम अपनी हरकतों से बाज नहीं आती और अपने अमीर पति के पैसे
पानी की तरह शॉपिंग पर खूब उड़ाती है।
यह तो तेज को रंग की ऐसी हरकत बिल्कुल भी पसंद नहीं आती और वो रंग को कहता है,
मैं यहाँ पर तुम्हें पढ़ाई करने को कहता हूँ ताकि तुम आगे चलकर हमारा बिजनेस में हाथ बढ़ा सको, लेकिन तुम तो यहाँ पर शॉपिंग के पीछे
इस तरह पागल हो कि तुम्हें कुछ दिखाई नहीं देता। तो रंग कहती, मुझे पढ़ाई करने में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है और मैंने अपनी स्कूल छोड़कर तुमसे शादी की थी, पढ़ाई लिखाई करने के लिए नहीं बल्कि ऐश मौज करने के लिए।
तो तेज कहता है, मैंने तुम्हें कब ऐश मौज करने से रोका है, लेकिन अगर इन सब के साथ तुम अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर लोगी तो तुम्हें ही फायदा होगा और आगे चलकर तुम हमारे बिजनेस में हमारा हाथ भी बढ़ा सकती हो। तो पिम कहती है, मैंने तुमसे शादी की है ऐसो आराम करने के लिए, ना कि काम करने के लिए। और इसी बात को लेकर दोनों में बहस हो जाती है। तो यहाँ पर रांग तेज से अपनी बात मनवाने के लिए उसके सामने पागलों की तरह हरकत करने लगा और अपने कपड़े फाड़ कर नंगे बाहर घूमने की उसे धमकी भी देने लगती है। तो बेचारा तेज भी रांग की ऐसी हरकत देखकर तो पूरी तरह से शॉक्ड हो जाता है और उसे रांग की बात माननी ही पड़ती है क्योंकि उसने आज तक रांग का ऐसा चेहरा नहीं देखा हो, जिस वजह से वो पूरी तरह से सदमे में चला गया होता है। और बेचारे तेज को रांग की हर जिद को माननी पड़ती है क्योंकि उसके पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचता, क्योंकि वो रांग से बहुत प्यार करता है और वो उसे सैड भी नहीं देख सकता।
दूसरी तरफ पिम भी अपनी लाइफ में आगे बढ़ जाती है और वो एक रेडियो स्टेशन पर पॉडकास्ट का काम करती है और सारी महिलाओं के प्रॉब्लम को सुनकर उन्हें समझाने की कोशिश करती है।
आगे रांग अपनी हरकतों से बिल्कुल भी बाज नहीं आती और वो हर दिन शॉपिंग करने लगती है, जिस वजह से तेज के बहुत सारे पैसे इसी में खर्च हो रहे होते हैं। तो वो कहता है, अगर तुम इसी तरह शॉपिंग करती रही ना तो मैं तुम्हारी पॉकेट मनी बंद कर दूंगा। मैं चाहता हूँ कि तुम अपनी लाइफ में कुछ करो, पर तुम तो यहाँ पर बस पैसे उड़ाने के लिए ही आई हो। तुम्हारा जब मन करता है तुम वो जाकर खरीद लेती हो, ये भी नहीं सोचती कि आगे चलकर हमें प्रॉब्लम का सामना भी करना पड़ सकता है। तो रांग कहती है, मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि मुझे पढ़ाई लिखाई बिल्कुल भी पसंद नहीं है,
लेकिन फिर भी तुम जबरदस्ती मुझसे ये सब करवा रहे हो
और तुम्हें शादी से पहले भी पता था कि मैं इसी टाइप की लड़की हूँ, मुझे शॉपिंग करना पसंद है और तुम मेरे पति हो तो तुम्हारा फर्ज है कि मेरे सारे खर्चाओं को तुम पूरे करो।
तो तेज कहता है, मैं तुम्हारी फिजूल खर्ची से पूरी तरह से तंग आ चुका हूँ, अब से मैं तुम्हें एक फूटी कौड़ी भी नहीं दूंगा।
तो रांग को इस बात पर बहुत ही गुस्सा आ जाता है और वो सीधा अपने पापा को कॉल करके अपने पति की शिकायत करने लगती है और अपने पापा से एक मिलियन पैसे मांगने लगती है, वो भी शॉपिंग करने के लिए। तो उसके पापा ये सारी बातें सुनकर तो पूरी तरह से शॉक्ड हो जाते हैं क्योंकि उसके पापा की भी हालत बिल्कुल भी ठीक नहीं होती, उनका भी कंपनी ठीक ठाक नहीं चल रहा होता और वो लोग बैंकरप्ट के कगार पर आ गए होते हैं। पर वो ये बात रांग को नहीं बताते क्योंकि वो नहीं चाहते कि उनकी प्रॉब्लम रांग को पता चले और वो परेशान हो जाए। पर रांग को तो अपने अलावा किसी की भी फिक्र नहीं होती। इधर तेज भी रांग को ये सारी बातें करते हुए सुन लेता है
और वो गुस्से से रांग का फोन छीन लेता है और अपने ससुर को कहता है, पापा आपको इससे पैसे देने की कोई जरूरत नहीं है, इसने बहुत सारी फिजूल खर्ची कर ली है। और इसी बात को लेकर दोनों में लड़ाई हो जाती है।
और तेज गुस्से से रांग का फोन तोड़ देता है तो रांग को भी गुस्सा आ जाता है और वो उसे खींचकर एक थप्पड़ मारती है। तो बेचारा तेज रांग से थप्पड़ खाकर तो पूरी तरह से शॉक्ड हो जाता है और वो गुस्से में कहता है अब से तुम्हारी फिजूल खर्ची बंद, अगर तुमने फिर से कोई फिजूल खर्ची की तो मुझसे कोई उम्मीद मत रखना। और वो ये कहकर वहां से चला जाता है और रांग गुस्से में आ जाती है। दूसरी तरफ रांग के पापा अपनी बेटी की ऐसी हरकतों को देखकर
पूरी तरह से शर्मिंदा होते हैं कि उन्होंने अपनी बेटी की परवरिश अच्छे से नहीं की, इस जिस वजह से आज उनकी बेटी ऐसी हो गई है।
पर रांग की मॉम अपनी बेटे की ही साइड लेती है और वो कहती है मेरी बेटी में कमी ही क्या है, मेरी बेटी बहुत ही अच्छी है और सारे लोग उससे बहुत ही प्यार करते हैं, लेकिन तुम्हें ही हमेशा हमारी बेटी में खामियां दिखती है और आज हमारी बेटी की जो भी हालत है वो सब सिर्फ तुम्हारी वजह से है। और यहाँ पर रांग की मॉम उल्टा
रांग के पापा पर ही इल्जाम लगाकर वहां से चली जाती है। इधर रांग के पापा रांग की हरकतों से इतना परेशान हो जाते हैं
कि उन्हें हार्ट अटैक आ जाता है और यहीं पर उनकी मौत हो जाती है। आगे रांग के पापा का अंतिम संस्कार मनाया जाता है तो यहाँ पर पिम और राग की फैमिली भी आती है उन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए कि तभी रांग यूएस से अपने पति तेज के साथ वापस आती है। तो राग यहाँ पर रांग को दिखाने के लिए पिम का हाथ पकड़ लेता है और उसके सामने ऐसा प्रिटेंड करता है कि जैसे वो दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं।
आगे रंग अपने पापा को श्रद्धांजलि देती है और अपने पापा के कब्र पर आंसू बहाने के बजाय उसे तो इस बात में ज्यादा इंटरेस्ट होता है कि राग और पिम का क्या सीन चल रहा है, इसलिए वो सीधा डायरेक्टली पिम से पूछ ही देती है कि क्या वो राग को डेट कर रही है। तो बेचारी पिम के पास इस बात का कोई जवाब नहीं होता क्योंकि वो अभी राग को डेट ही नहीं कर रही होती। दूसरी तरफ तेज और राग की भी मुलाकात हो जाती है तो यहाँ पर राग तेज को बताता है कि वो पिम को डेट कर रहा है और वो पिम से बहुत प्यार करता है। तो तेज कहता है ये बात सुनकर मुझे राहत महसूस हुई
कि अब तुम मेरी वाइफ के पीछे नहीं पड़े हुए हो और तुमने गिव अप कर दिया। तो राग कहता है मैं तो आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, अगर आपकी शादी रांग से नहीं होती
तो मुझे कभी भी पिम जैसी लाइफ पार्टनर नहीं मिलती। पिम बहुत ही अच्छी है और मैं उससे बहुत ही प्यार करता हूँ।
आगे वो लोग घर वापस आते हैं तो पिम राग से पूछती है कि तुम अंतिम संस्कार में वो सब क्या कर रहे थे और तुम्हारा वो सब करने का क्या मतलब है। तो राग कहता है तुम्हें पता है ना कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, अगर तुम हाँ कहो तो।
तो पिम जैसे ये सुनती है कि राग उसे पसंद करता है और वो उससे शादी करना चाहता है, ये बात जानकर तो उसकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं रहता और वो शादी के लिए हाँ कर देती।
तो राग ये बात सुनकर बहुत ही खुश हो जाता है और वो ये खुशखबरी सीधा जाकर अपने पेरेंट्स को बताता है। तो उसके पेरेंट्स ये बात जानकर तो बहुत ही खुश होते हैं और वो तो शादी की तैयारियां भी करने लगते हैं क्योंकि उन लोगों का तो सपना ही था पिम और राग की शादी होते हुए देखना।
दूसरी तरफ रंग का थाईलैंड वापस आने के बाद चार ढंग पूरी तरह से बदल जाता है और वो यूएस जाने से मना कर देती है। तो तेज कहता है हम ऐसा नहीं कर सकते, तुम्हें पता है ना कि मैं यूएस में काम करता हूँ।
तो रांग कहती है वो काम छोड़ दो ना और वापस आकर अपने पापा का हाथ बढ़ाओ, किसी और के अंडर में काम करने से अच्छा है कि तुम अपनी कंपनी संभालो।
तो तेज कहता है मैं भी अपनी फैमिली से दूर रहकर कोई खुश नहीं हूँ,
मैं यूएस में उन लोगों के अंडर काम इसलिए करता हूँ ताकि मैं एक्सपीरियंस ले सकूँ। तो रंग कहती है मैं कुछ भी नहीं जानती, अगर तुम्हें यूएस वापस जाना है तो तुम अकेले चले जाओ, मैं तो नहीं जाऊंगी, मैं तो यहीं पर रहकर मजे करूंगी, अब फैसला तुम्हें करना है। और रंग ये कहकर वहां से चली जाती
और बेचारा तेज देखता ही रह जाता है। अगली सुबह
रंग पिम से मिलने के लिए उसके ऑफिस पहुंच जाती है तो वहां की कलीग्स उसे बताती है कि अभी पिम बिजी है इसलिए वो बाहर में उसका इंतजार करे, पर रंग इंतजार करने के बजाय उसके स्टूडियो में घुस जाती है और वहां जाकर हंगामा करने लगती है।
तो पिम के कलीग्स भी पीछे नहीं हटते और वो रंग को उसकी औकात दिखाते हैं, जिस वजह से यहाँ पर जमकर महाभारत होती है। आगे वो लोग शांत होकर एक कैफे में बैठते हैं तो यहाँ पर रंग उस कंपनी के बॉस के सामने ही उसके कलीग्स की बुराई करने लगती है। तो मई भी चुप नहीं बैठती और वो कहती,
मेरे कलीग्स ने कोई भी गलत काम नहीं किया है, बल्कि तुमने हमारे कंपनी का रूल तोड़ा है। अगर तुम हमारी कंपनी का रूल तोड़ोगी तो हमारे कलीग्स इसी तरह तुम्हारे साथ बिहेव करेंगे। और यहाँ पर मई रंग को ठीक ठाक सुनाती है, जिस वजह से रंग का चेहरा तो कुत्ते जैसा हो जाता है और उसे यहाँ पर माफी मांगनी पड़ती है। आगे मई जाने से पहले रंग को कहती है, अगर तुम्हारे पास कभी फ्री टाइम हो तो हमारे पॉडकास्ट पर आना, क्योंकि हमारा पॉडकास्ट तुम जैसी महिलाओं की दिमागी हालत को ठीक करने में बहुत ही माहिर है, क्योंकि तुम्हें देखकर लगता है कि तुम्हें दिमागी बीमारी है। और मई ये कहकर वहां से चली जाती है और रंग को मई पर बहुत ही गुस्सा आता है, इसलिए वो पिम के सामने उसके ही बॉस की बुराई करने लगती है। तो पिम भी चुप नहीं बैठती और वो कहती है, यहाँ पर साफ साफ तुम्हारी गलती है, अगर तुमने इस तरह रिएक्ट नहीं किया होता तो आज इतना बड़ा सीन क्रिएट नहीं होता। तो रंग को ये सब सुनकर बहुत ही गुस्सा आता है कि पिम उसकी साइड लेने के बजाय अपनी बॉस की साइड ले रही है। आगे रंग फिर से अपनी चुपड़ी चुपड़ी बातों में पिम को फंसा लेती है और उससे पूछती है कि उसके और राग का क्या सीन चल रहा है, क्या सच में वो दोनों डेट कर रहे हैं। तो पिम उसे बताती है कि बहुत जल्द मेरी और राग की शादी होने वाली है और हम दोनों साथ में बहुत ही खुश हैं। ये बात जानकर तो रंग को बहुत ही मिर्ची लगती है। तो वो
पिम को नीचा दिखाने के लिए अपने पति की उसके सामने तारीफ करने लगती कि तेज उसका बहुत ही अच्छे से ख्याल रखता है, उसकी सारी जरूरतों को पूरा करता है
और उसके सामने ये भी जताने लगती है कि उसने राग को छोड़कर बहुत ही अच्छा काम किया। अगर उसकी शादी राग से हो जाती तो वो इस तरह की लाइफ स्टाइल कभी भी नहीं जी पाती, क्योंकि राग ये सब अफोर्ड ही नहीं कर पाता।
कि तभी वहाँ पर राग आ जाता है और वो ये सारी बातें सुन लेता है। ये सारी बातें सुनकर तो उसे बहुत ही गुस्सा आता है कि तभी रंग भी राग को देख लेती है और वो समझ जाती है कि राग ने उसकी सारी बातें सुन ली है, लेकिन फिर भी वो बेवकूफ़ों की तरह राग के साथ फ्रेंडली होने की कोशिश करती है और उसे गिफ्ट भी देती है जो यूएस से वो सिर्फ उसके लिए लेकर आई हुई होती है, क्योंकि उसे पता होता है कि इस तरह का सेंट उसे पसंद है।
तो राग भी उस परफ्यूम को लेने से मना कर देता है और कहता है, मेरी आदतें और
मेरी पसंद अब दोनों ही बदल चुकी है, मुझे ये नहीं चाहिए। और राग ये कहकर पिम को अपने साथ जाने को कहता है।
तो पिम राग के साथ जाने लगती है तो रंग भी अपनी हरकतों से बाज नहीं आती और वो चोरी छुपे पिम के बैग में वो परफ्यूम रख देती है। तो राग ये सब कुछ देख लेता है
और वो पिम के बैग से उस परफ्यूम को निकाल कर सीधा जाकर रंग के हाथ में थमा देता है और कहता है, मुझे ये परफ्यूम नहीं चाहिए, इसलिए बेकार की हरकतें करना बंद करो। और राग ये कहकर वहां से जाने लगता है। तो रंग कहती है, तुम अभी तक मुझसे गुस्सा हो, उस बात को बीते हुए बहुत अरसा हो गया, अब मेरी शादी हो चुकी है और अब तुम्हारी पिम के साथ शादी होने वाली है, तो अब तो ये सारी बातें भूल जाओ। कहीं ऐसा तो नहीं है कि तुम अभी भी पास्ट में ही बैठे हुए हो इसलिए तुम मुझसे इस तरह बातें कर रहे हो। तो राग कहता है, पास्ट की बातें तो मैं कब का भूल चुका हूँ और मैं उसे अब याद भी नहीं करना चाहता,
लेकिन मैं तुम्हारा एक बात के लिए शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, तुमने पैसों के लिए मुझे छोड़ा था ना, अगर तुम मुझे नहीं छोड़ती तो मैं अपने प्यार से कैसे मिल पाता।
तुम्हारी वजह से आज मैं एक ऐसी लड़की के साथ हूँ जो सिर्फ मुझसे प्यार करती है। और राग ये कहकर वहाँ से चला जाता है। तो रांग को ये सब सुनकर बहुत ही गुस्सा आता है कि जो लड़का उसके प्यार के कसीदे पढ़ा करता था आज वही उसे कटी जली बातें सुनाकर उसे अवॉइड कर रहा है। ये बात जानकर तो उसे मिर्गी का दौरा ही पड़ जाता है। आगे पिम राग को कहती है कि तुम्हें रंग से इस तरह बात नहीं करनी चाहिए। तो राग कहता है मैं उस लड़की के बारे में बात नहीं करना चाहता, उस लड़की का नाम सुनते ही मेरा मूड खराब हो जाता है। और राग ये कहकर पिम को वहाँ से लेकर चला जाता है। आगे तेज के पापा की मौत हो जाती है तो रंग तेज के गम में उसका साथ देने के बजाय इस बात को लेकर टेंशन में आ जाती है कि उसे फिर से मरने के काले कपड़े पहनने पड़ेंगे और शोक मनाना पड़ेगा
और उसने जितने सारे डिजाइनर कपड़े खरीदे हैं वो सब वो नहीं पहन पाएगी। जब तेज रंग के मुंह से ऐसी बातें सुनता है वो तो पूरी तरह से शॉक्ड हो जाता है और वो कहता है मेरे पापा मरे हैं और तुम्हें अपने कपड़ों की पड़ी है। तो रंग कहती है तो मैं क्या करूं, तुम्हें गले लगाकर तुम्हें संतावना दूं?
ये सब मुझसे नहीं होगा, ये सारी चीजें
मूवी और ड्रामा में ही अच्छे लगते हैं, रियल लाइफ में नहीं, मुझे ये सब पसंद नहीं। और रंग अपने पति को ऐसे हालात में अकेला छोड़कर पिम से मिलने के लिए चली जाती है।
आगे तेज अपनी वाइफ के बिना ही अपने पापा का अंतिम संस्कार करता है तो सारे लोग उसकी वाइफ के बारे में पूछते हैं पर बेचारे के पास कोई जवाब ही नहीं होता।
दूसरी तरफ पिम रंग को अपना शादी का कार्ड देती है और उसे बताती है कि उसकी शादी थाई स्टाइल में होने वाली है, वो भी बहुत ही धूमधाम से,
इसलिए वो अपने पति के साथ उसकी शादी में जरूर आए।
तो रंग को ये बात बिल्कुल भी हजम नहीं हो रही होती कि पिम की शादी उसकी शादी से बहुत ही अच्छे तरीके से हो रही है। तो वो यहाँ पर अपनी शादी की बातें लेकर स्टार्ट हो जाती है और वो पिम को नीचा दिखाने की कोशिश करने लगती है कि उसकी शादी तो बहुत ही ग्रैंड तरीके से हुई थी। तो पिम को ये सारी बातें बुरी तो लगती है पर वो इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देती और वो उसे कहती है कि तुम अपने पति के साथ मेरी शादी में जरूर आना।
तो रंग कहती है मैं तो तुम्हारी शादी में आ जाऊंगी लेकिन तेज नहीं आ पाएगा क्योंकि आज सुबह ही उसके पापा की मौत हो गई है, इसलिए वो उसके इसलिए वो उनके अंतिम संस्कार में बिजी है। तो पिम कहती है तुम्हारे ससुर की मौत हो गई है, तुम्हें अपने पति के साथ होना चाहिए, तुम यहाँ क्या कर रही हो? तो रंग कहती है मैं बहुत ही उब चुकी हूँ ये अंतिम संस्कार देखकर,
और वैसे भी वो सारी चीजें हैंडल कर ही लेगा तो मेरा वहाँ पर जाकर क्या फायदा। तो पिम जब रंग के मुंह से ऐसी बातें सुनती है वो तो पूरी तरह से हैरान हो जाती है। दूसरी तरफ तेज को पता चलता है कि उसकी कंपनी की हालत बिल्कुल भी ठीक नहीं चल रही, उसके ऊपर बहुत सारा कर्जा है और वो लोग बहुत जल्द बैंकरप्ट होने वाले हैं। तो वो अपने वकील से पूछता है कि इस प्रॉब्लम से निकलने का क्या सोल्यूशन है। तो वकील उसे बताता है कि अगर हम
अपना ये सारा अपार्टमेंट बेच दे तो शायद हम इस प्रॉब्लम से बाहर निकल सकते हैं। तो तेज एक ग्रैंड पार्टी ऑर्गेनाइज करता है ताकि वो ये सारे अपार्टमेंट को बेच सके। तो यहाँ पर वो अपनी वाइफ को भी इन्वाइट करता है पर उसकी वाइफ उसे इग्नोर कर देती है और वो यहाँ पर नहीं आती।
आगे इन सारी पार्टी का भी कोई फायदा नहीं होता, तेज का कोई भी अपार्टमेंट नहीं बिकता और उसे यहाँ पर भी लॉस ही हो जाता है। तो बेचारे
तो बेचारे को समझ में नहीं आता कि आखिरकार वो इस प्रॉब्लम से कैसे डील करे।
दूसरी तरफ प्रेम काम के सिलसिले में मई के स्टूडियो जाता है तो वहाँ पर जब वो मई को देखता है तो उसे पहली नजर का ही प्यार हो जाता है और वो मई के साथ फ्लर्ट करने लगता है, पर मई उसे बिल्कुल भी घास नहीं डालती और बेचारे का पोपट बन जाता है। इधर रंग अपनी हरकतों से बाज नहीं आती और वो इस हालत में भी ढेर सारी शॉपिंग करती है। तो तेज उसे बताता है कि हमारी कंपनी की हालत ऐसी नहीं है कि वो इस तरह शॉपिंग कर सके, हमारी हालत बहुत ही खराब है,
अभी हमें पाई पाई जोड़कर इस प्रॉब्लम से बाहर निकलने की जरूरत है।
पर पिम अपने पति का साथ देने के बजाय अपने पति को ये कहती है कि ये प्रॉब्लम तुम्हारी है
तो तुम ही इसे सॉर्ट आउट करो और मैं जैसी हूँ मैं वैसे ही रहूंगी और तुम मुझे नहीं रोक सकते।
तो तेज कहता है अगर ऐसी बात है तो अपने पैसे पर शॉपिंग करो, मेरे पैसों पर नहीं। आज के बाद मैं तुम्हें एक फूटी कौड़ी भी नहीं दूंगा।
तो रंग गुस्से से अपनी माँ के पास चली जाती है और वहां जाकर अपनी माँ के पैसों पर शॉपिंग करने लगती है। जब उसकी माँ अपनी बेटी की ऐसी हरकत देखती है वो तो पूरी तरह से सदमे में चली जाती है, क्योंकि उनकी हालत भी कोई ठीक नहीं होती और अपनी बेटी की वजह से उनकी हालत बहुत ही खराब हो जाती है। आगे उन्हें हॉस्पिटल लेकर जाया जाता है तो रंग को यहाँ पर अपनी माँ की फिक्र से ज्यादा बाहर घूमने फिरने में ज्यादा इंटरेस्ट होता है और वो अपनी माँ को ऐसी हालत में छोड़कर बाहर घूमने के लिए चली जाती है।
तो रंग की माँ की जो नौकरानी होती है और नौकरानी की बेटी रंग की ऐसी हरकत देखकर तो पूरी तरह से शॉक्ड हो जाती है और उन्हें यकीन नहीं होता कि ये लड़की अपनी सगी माँ के साथ ऐसा कर रही है।
आगे रंग अपनी माँ की हॉस्पिटल बिल का सारा खर्चा तेज के ऊपर मर देती है और उसे पे करने को कहती है,
पर तेज पे करने से मना कर देता है क्योंकि उसके पास इतने पैसे ही नहीं होते कि वो बिल पे कर सके। तो रंग कहती है शादी के टाइम तुमने मुझसे वादा किया था कि तुम मेरे और मेरे पेरेंट्स का ख्याल रखोगे, तुम अपने वादे से नहीं मुकर सकते, तुम्हें ये बिल पे करना ही होगा। तो तेज कहता है तुम्हारे पास भी तो पैसे हैं, तुम खुद पे कर दो ना।
तो रंग कहती है मेरे पास पैसे नहीं है। तो तेज कहता है अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं है तो कल तुमने हीरो का हार कैसे खरीदा? अगर तुम्हारे पास हार खरीदने के पैसे हैं तो अपनी माँ के हॉस्पिटल बिल देने के भी पैसे होंगे, जाकर उस हार को बेच दो और अपनी माँ के हॉस्पिटल बिल को पे कर दो। पर रंग उस हार को बेचने से मना कर देती है और इसी बात को लेकर लड़ाई हो जाती है।
और रंग गुस्से में आकर तेज को खींचकर एक थप्पड़ मारती है। तो तेज को भी इस बार रहा नहीं जाता और वो भी उसे थप्पड़ मारने ही वाला होता है, पर वो रुक जाता है और कहता है इस बार मैंने बर्दाश्त कर लिया, अगर आइंदा से तुमने मुझ पर हाथ उठाया तो मैं भी अपना हाथ नहीं रोक पाऊंगा।
और तेज ये कहकर वहां से चला जाता है।